हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज हम आपके लिए एक और वीडियो लेके आए हैं जिसके अंदर हम बात करने वाले हैं current Affairs की। जैसा कि आपको, आप सब लोग इस चैनल पे जुड़े हुए हैं तो आपको पता है पिछले सात दिनों से current Affairs की वीडियो नहीं आई है, तो उसके लिए हमने अब आपके लिए एक वीडियो बनाए, बना दिया है जिसमें सात दिन का ही current Affairs है, सेवन डेज़ का current Affairs इसके अंदर आपका कवर किया गया है, जो आपका ट्वेंटी सेवन जून से और सेकेंड फेब तक का इसके अंदर इंक्लूड है। तो वो एक एक डे का हम देख लेते हैं जल्दी से पॉइंट वाइज, जल्दी से आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा, हम जल्दी से इसको स्टार्ट करते हैं। और अभी तक आप अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, और भी बहुत सारी अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन और अच्छे अच्छे वीडियो नॉलेजेबल फ्री में आपके लिए लेके आने वाले हैं। तो जुड़े रहिए हमारे साथ में और लाइक करना ज़रूर याद रखना, भूलना नहीं है आपको। तो लाइक करो और चलो अपना आगे चलते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं ट्वेंटी सेवन जन, सत्ताईस जनवरी का current Affairs हम देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारे पास में, which tribal women from Umaria district of Madhya Pradesh has been awarded Padma Shri in field of art. Madhya Pradesh के उमरिया जिले की किस आदिवासी महिला को कला के क्षेत्र में पद्मश्री से सम्मानित किया गया? तो आंसर है इसका जोधा, जोधैया बाई, जोधाबाई इसका राइट आंसर है। तो इसको हमने हिंदी में नहीं लिखा है, तो जोधा बाई जो है उसको ये अवार्ड मिला है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है Khajuraho temple was built in which king, build by which king. Khajuraho का मंदिर किस राजा ने बनवाया था? तो इसका आंसर है चंदेला राजा। चंदेला राजा ने खजुराहो मंदिर को बनवाया था। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है who is famous as Jhansi of Ramgarh. Ramgarh की झांसी के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो इसका राइट आंसर है Rani Durgavati. Durgavati is famous in Jhansi of Ramgarh, as a Jhansi of Ramgarh. चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है which fort was built by Suraj Sen. Suraj Sen ने कौन सा किला बनवाया था? तो आंसर है fort of Gwalior. Fort of Gwalior का निर्माण सूरज सेन ने करवाया था। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है which state of Madhya Pradesh is the paddy paddy research centre located. धान अनुसंधान केंद्र मध्य प्रदेश के किस राज्य में स्थित है? तो इसका राइट आंसर है बरवानी। बरवानी में ये स्थित है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा करंट अफेयर है How many police personnel have been awarded police medal on the occasion of Republic Day? गणतंत्र दिवस के अवसर पर कितने पुलिस कर्मियों को पुलिस पदक से सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर है 901 पुलिस पर्सनल, 901 पुलिस कर्मिकों को पुलिस पदक से सम्मानित किया गया है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। Which Thai shuttler won the India Open badminton championship? किस थाई शटलर ने इंडिया ओपन बैडमिंटन चैंपियनशिप जीती? तो इसका आंसर है कुनलावत विधि विधि दर्शन। इसका है कुनलावत, कुनलावत विधि विधि दर्शन, विधि दर्शन, ये इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। Centre for maritime economy and connectivity is to be set up in which state UT? समुद्री अर्थव्यवस्था और कनेक्टिविटी किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित किया जाना है? तो इसका राइट आंसर है न्यू दिल्ली। तो न्यू दिल्ली में ये स्थापित किया जाना है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा अब current Affairs आने वाला है ट्वेंटी एट्थ जनवरी। ट्वेंटी एट जनवरी का हमारा current Affairs है, तो देख लेते हैं जल्दी जल्दी क्या क्या है। तो पहला हमारा पॉइंट है Narayanpur left bank canal with modern irrigation system has been inaugurated in which state? आधुनिक सिंचाई प्रणाली वाली नारायणपुर लेफ्ट बैंक नहर का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो इसका राइट आंसर है कर्नाटका। अनुधानी आधुनिक सिंचाई प्रणाली क्या है आपकी? आधुनिक मॉडर्न इरिगेशन सिस्टम जो कि वाली प्रणाली नारायणपुर लेफ्ट बैंक नहर का उद्घाटन आपका कर्नाटक में किया गया। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है which country is the host of the FIDE world championship 2021? Sorry ये आपका 2031 था, यहाँ पर थोड़ा सॉरी 2023 था, यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, तो ये आपको ध्यान रखना है 2023। तो फाइड वर्ल्ड चैंपियनशिप दो हज़ार तेईस, दो हज़ार तेईस किस की मेज़बानी कौन सा देश कर रहा है? तो आंसर है यहाँ पर कजाकिस्तान। कजाकिस्तान कर रहा है किस कौन से की? 2023। ध्यान रखना, कुछ लोग सिर्फ इसमें इमेज में देखते हैं और फिर कमेंट में लिख भी देते हैं कि सर ये डेट गलत है। जी हाँ, ये गलत है, मैं पहले ही बता रहा हूँ, अगर आप सुन रहे हैं तो। चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
Prime Minister Narendra Modi to name 21 island of Andaman and Nicobar after which awardees. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अंडमान और निकोबार के 21 द्वीपों का नाम किस पुरस्कार विजेता के नाम पर रखेंगे? तो आंसर है परमवीर चक्र। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। What is the name of the fifth stealth Scorpene class submarine submarine which was recently commissioned into the Indian Navy? हाल ही में भारतीय नौसेना में कमीशन की भारतीय नौसेना में कमीशन की गई स्कॉर्पिन क्लास की पांचवी पनडुब्बी का नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर है I N S Vagir. तो इसका ये राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है which institution launched an information database including a repos repository of information pertaining to municipal bonds. किस संस्था ने म्युनिसिपल बॉन्ड से संबंधित सूचनाओं के भंडार सहित एक सूचना डाटाबेस लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर है सेबी, एस ई बी आई। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है World Bank has appreciated which country for its transition from poorest to one of the fastest growing countries. विश्व बैंक ने सबसे गरीब से सबसे तेज़ी से बढ़ते देशों में से एक में परिवर्तन के लिए किस देश की सराहना की है? तो इसका राइट आंसर है बांग्लादेश। तो वो देश कौन सा है? बांग्लादेश। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है as per the finance ministry data the Atal Pension Yojana A Y subscriber figure crossed which milestone in 2022। वित्त मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार अटल पेंशन योजना ए वाई के ग्राहकों का आंकड़ा 2022 में किस मील के पत्थर के पत्थर को पार कर गया है? किस मील को पार कर गया है? तो राइट आंसर इसका टेन मिलियन। कितने मिल मिलियंस को? ये पत्थर पे यहाँ पे नोटिस नहीं करना है। कितने मील को पार कर गया है? तो यहाँ पर है टेन मिलियन। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Which state announced to book men who marry minor girls under stringent laws prescribing imprisonment. किस राज्य ने नाबालिग लड़कियों से शादी करने वाले पुरुषों को कठोर कानूनों के तहत कारावास की सजा देने की घोषणा की? तो वो है आसाम। आसाम के अंदर ये नया लॉ स्टार्ट किया गया है, जिसमें नाबालिग लड़कियों से शादी करने पर पुरुषों को कठोर कानूनों के तहत कारावास की सज़ा दिया जाएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं twenty ninth January current affairs के बारे में। चलिए चलते हैं। तो पहला हमारा पॉइंट है what is what is the name of the cluster of digital solution like Aadhaar, UPI, DigiLocker, CoWIN, GeM and GST. Aadhaar, UPI, DigiLocker, CoWIN, GeM और जीएसटीएन जैसे डिजिटल समाधानों के समूह का क्या नाम है? तो इसका राइट आंसर है इंडिया स्टैक। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है purse seine which was seen in the news is associated with which activity. खबरों में रहा पर्स सीन किस गतिविधि से जुड़ा हुआ है जुड़ा है? तो इसका राइट आंसर है फिशिंग। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं। Which institution issues the sovereign green bonds S G R B S on behalf of the government. कौन सी संस्था सरकार की ओर से सोवरेन ग्रीन बॉन्ड जारी करती है? तो इसका राइट आंसर है आरबीआई। कौन जारी करता है? आरबीआई। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। The Monument Mitra scheme was transferred from the Ministry of Tourism to which ministry? स्मारक मित्र योजना, स्मारक मित्र योजना है जो पहले पर्यटन मंत्रालय के पास में थी, वो कौन से मंत्रालय में अभी ट्रांसफ़र की गई है? तो इसका राइट आंसर है Ministry of Culture. Ministry of Culture को ये ट्रांसफ़र हो गई है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है National Tourism Day 2023 is celebrated in which state? राष्ट्रीय पर्यटन दिवस 2023 किस राज्य में मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है तेलंगाना। कहाँ पर मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा तेलंगाना। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। Tata Motors has announced it partnership with which banks to offer dealer financing solution to its authorised passenger EV dealers. Tata Motors ने अपने अधिकृत यात्री ईवी डीलरों के डीलरों को डीलर वित्त पोषण समाधान प्रदान करने के लिए किन बैंकों के साथ अपनी साझेदारी की घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर है आईसीआईसीआई बैंक। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है who has been nominated by US President Joe Biden for the post of Air Force Brigadier General. अमेरिकी राष्ट्रपति जो बिडेन ने वायुसेना ब्रिगेडियर जनरल के पद के लिए किसे नामित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है राजा जे चारी।
चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है who inaugurated national logistic portal marine recently. हाल ही में राष्ट्रीय संसद पोर्टल समुद्री का उद्घाटन किसने किया है? तो इसका राइट आंसर है सर्बानंदा सोनोवाल। इसका क्या है? सर्बानंदा सोनोवाल। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं तीस जनवरी का current affair, current affairs about thirty January. चलिए चलते हैं। पहला हमारा पॉइंट है cabinet approves opening of new consulates in which country. Cabinet ने किन देशों में नए वाणिज्य दूतावास खोलने की मंजूरी दी? तो इसका राइट आंसर है मालदीव्स एंड लिथुनिया। चलिए चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है how many countries India is having resident missions out of 193 UN member nations. संयुक्त राष्ट्र के एक सौ तिरानवे वन नाइन्टी थ्री सदस्य देशों में से कितने देशों में भारत के निवासी मिशन हैं? तो इसका राइट आंसर है 48, यानी 193 में से भारत के 48 हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। Which country celebration celebrates its independent day on December twenty ninth. उनतीस दिसंबर को कौन सा राज्य स्वतंत्रता दिवस मनाता है? तो इसका राइट आंसर है आयरलैंड। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Which state will be the first to implement the Lokayukta bill across India. Bharat भर में लोकायुक्त विधेयक को लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है महाराष्ट्र। चलिए नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा which disease the IOC had signed an MOU with CTD in states of Uttar Pradesh and Chhattisgarh. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है आपके लिए, मोस्ट इम्पोर्टेंट है, सबको देखना है। आईओसी ने किस बीमारी के लिए उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ राज्यों में सीटीडी के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए थे? तो इसका राइट आंसर है ट्यूबरकुलोसिस। ये आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है, मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। ये आपके current Affairs में ही मिल सकता है, कोई बुक्स में आपको ये नहीं मिलने वाला है। तो ऐसे बहुत सारे पॉइंट हैं जो आपके लिए डिस्कस किए जाएंगे। तो चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
The first autologous bone marrow stem cell transplant has successfully performed in which city of India? पहला autologous bone marrow autologous bone marrow stem cell transplant Bharat के किस शहर में सफलतापूर्वक किया गया है? तो इसका राइट आंसर है श्रीनगर। ये भी आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है, मोस्ट इम्पोर्टेंट है। ऑटोलोगस यानी खुद के बॉडी पार्ट्स की बात कर रहे हैं यहाँ पर। Autologous bone marrow stem cell transplant यहाँ पर इसकी बात हो रही है, तो कहाँ पर किया गया इंडिया में? तो इसका राइट आंसर है श्रीनगर। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Who has been appointed as the captain of the Indian Indian team in the T twenty series against Sri Lanka? Sri Lanka के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में भारतीय टीम का कप्तान किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर है हार्दिक पांड्या। ये क्रिकेट से लेके आपका जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है, current Affairs का, जो आपको पता होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है which amendment of AOB rules made T Y made becomes the nodal agency online gaming and its intermediators. AOB नियमों का कौन सा संशोधन मेट ऑनलाइन गेमिंग और इसके माध्यम मध्यस्थों को की नोडल एजेंसी बन गया है? तो इसका राइट आंसर है तीन सौ सतहत्तर अमेंडमेंट यानी थ्री सेवेंटी सेवन्थ अमेंडमेंट। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अब हम बात करते हैं थर्टी फर्स्ट जनवरी current Affairs. चलिए पहला हमारा पॉइंट है which female cricketer has been selected as the ICC women's cricketer of the year in 2022। किस महिला क्रिकेटर को आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर 2022 चुना गया है? तो इसका राइट आंसर है नट स्कीवर, नेट स्कीवर इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा है question, what has been changed by changing the name of Mughal gardens located in Rashtrapati Bhavan? Rashtrapati Bhavan में स्थित मुगल गार्डन का नाम बदलकर क्या किया गया है? तो इसका राइट आंसर है अमृत उद्यान। ये भी आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अमृत उद्यान, मुगल गार्डन का नाम अभी अमृत उद्यान रख दिया गया है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Kins Indian poet diplomat has been elected as the concerned member of Brazilian Sahitya Akademi Sahitya Akademi.
भारतीय कवि राज नाइक को ब्राज़ील साहित्य अकादमी के संबंधित सदस्यों के रूप में चुना गया है? तो इसका राइट आंसर है अभय कुमार। ये अच्छा क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। How many monuments will the central government hand over to the private sector under the Smarak Mitra scheme? Smarak Mitra योजना के तहत केंद्र सरकार कितने स्मारकों को निजी क्षेत्र को सौंपेगी? तो इसका राइट आंसर है एक हज़ार मोनूमेंट्स। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Who has been selected as the ICC emerging women cricketer of the year 2022? ICC emerging women cricketer of the year 2022 किसे चुना गया है? तो इसका राइट आंसर है रेणुका सिंह। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। What is the name of Indian first intranasal COVID nineteen vaccine launch recently? Most important है, नोट कर लेना, exam में आ सकता है, नॉरसेट में भी आ सकता है। हाल ही में लॉन्च किए गए भारत के पहले इंट्रानेजल कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का क्या नाम है? तो इसका नाम है आई I N कोवैक। यहाँ पर इसको आप याद करने के लिए रख सकते हो, I for intra, I for यहाँ पर intra, N for nasal, N for nasal और कोवेक कोविड वैक्सीन, इस तरह से ये इसका नाम है। तो आपको पता होना चाहिए, मोस्ट इम्पोर्टेंट है नर्सिंग के लिए। चलिए चलते हैं next. India has issued a notice to which country to amend the Indus water treaty treaty. Bharat ने सिंधु जल संधि में संशोधन के लिए किस देश को नोटिस जारी किया है? तो इसका राइट आंसर है पाकिस्तान, पाकिस्तान को किया है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है the United Nation has estimated India's economic growth rate for 2023 to be what percent. संयुक्त राष्ट्र ने 2023 के लिए भारत की आर्थिक विकास दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो इसका राइट आंसर है 5.8 परसेंट। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं फर्स्ट फरवरी current affairs. चलिए चलते हैं। पहला हमारा पॉइंट है who has been appointed as the new DGP of Assam. Assam के नए डीजीपी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर है ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। वेयर हैज़ खादी उत्सव 2023 been inaugurated recently? हाल ही में खादी उत्सव 2023 का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो इसका राइट आंसर है मुंबई। मुंबई में खादी उत्सव 2023 का उद्घाटन किया गया है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Which state government has launched Samagra Shiksha Abhiyan to make under privilege girls competent and self reliant? किस राज्य सरकार ने वंचित लड़कियों को सक्षम और आत्मनिर्भर बनाने के लिए समग्र शिक्षा अभियान शुरू किया गया है? तो इसका राइट आंसर है उत्तर प्रदेश। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इम्पोर्टेंट है आपके लिए। तो इसमें क्या है आपको समग्र शिक्षा अभियान, समग्र शिक्षा अभियान के बारे में पूछे कहाँ पर ये लॉन्च किया गया है, तो इसका राइट आंसर है उत्तर प्रदेश। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Who has been awarded the F I H national award 2023? F I H राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है वी के पांडियन। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Where will the first meeting of G twenty energy transition working group be held? G twenty energy transition working group की पहली बैठक कहाँ आयोजित होगी? तो इसका राइट आंसर है बेंगलुरु। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Which state government has organised Jeevan Vidya camp for school teachers? किस राज्य सरकार ने स्कूली शिक्षकों के लिए जीवन विद्या शिविर का आयोजन किया गया है? तो इसका राइट आंसर है दिल्ली। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Who has become the new president of Czech Republic? Check गणराज्य के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो इसका आंसर है पेट्र पेव। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Where has the fifth edition of Khelo India Youth Game nine started? Khelo India Youth Game nine का पांचवा संस्करण कहाँ शुरू हुआ है? तो इसका राइट आंसर है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट हम बात करते हैं सेकेंड फरवरी current Affairs. चलिए चलते हैं। तो पहला हमारा पॉइंट है which state government has launch the vision for all school eye health programme? किस राज्य सरकार ने the vision for all school eye health कार्यक्रम शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर है गोवा। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। Which state has set a record of planting 90 lakh sapling through the Har Gaon Hariyali initiative? किस राज्य ने हर गांव हरियाली पहल के माध्यम से 90 लाख पौधे 90 लाख पौधे लगाने का रिकॉर्ड बनाया है? तो इसका राइट आंसर है जम्मू एंड कश्मीर। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Who has won the Shane Warne men's test player of the year award?
Shane Warne men's test player of the year का पुरस्कार किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर है उस्मान ख्वाजा। उस्मान ख्वाजा ने ये जीता है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। Who has become the first CEO of Gujarat maritime cluster? Gujarat maritime cluster के पहले सीईओ कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर है मधवेंद्र सिंह। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Who has been appointed as the new deputy chief of the Indian Air Force? भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर है अमरप्रीत सिंह। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Who has been appointed by Puma India as its new brand ambassador? Puma India ने किसे अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो इसका राइट आंसर है हरमनप्रीत कौर। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, who has been named as the partner country for Bio Asia 2023? Bio Asia 2023 के लिए भागीदार देश के रूप में किसे नामित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है यूनाइटेड किंगडम यूके को। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा है who has won the Tata Steel Masters 2023? Tata Steel Master 2023 किसे जीता, किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर है अनिश गिरी। तो टाटा स्टील मास्टर 2023 अनिश गिरी ने जीता है। तो इस तरह से आज के हमारा सेशन ख़त्म हुआ। ये सात दिन का current Affairs जो आपका एक वीडियो में था। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग. अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें और लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.